जय महाकाल दोस्तों, मैं बंटू शर्मा यूट्यूब के माध्यम से आप सभी मित्रों को नमस्कार करता हूँ। यह जो आज एक विषय लेकर आया हूँ, जो कि किस तरह से चावल के दानों के द्वारा किसी भी रोगी का पूछा लगाया जा सकता है, किस तरह के उसके ऊपर रोग हैं या किस तरह की बला है, इस चीज़ का मान इससे लग जाता है। जब कोई रोगी आपके पास आता है तो उस रोगी से, उस रोगी के पास सर्वप्रथम एक मुट्ठे चावल रखें और उस चावल से बोले कि आठ दाना या सात दाना आपके हाथों में निकाल कर दें। उसके पश्चात वो दाने आपके हाथ में रखेंगे। अब उस दानों के ऊपर इस मंत्र को पढ़ते हुए, जो कि मैं अंतिम में दे रहा हूँ मंत्र को, उस मंत्र को पढ़ते हुए उस, उस व्यक्ति के ऊपर से सात बार उबारेंगे। तो उबारने के पश्चात फिर जो सामने कांसे की थाली या तो तांबे की थाली हो तो ज़्यादा अच्छा है, उसे शुद्ध कर ले पहले गंगा जल से, अगरबत्ती वगैरह वहाँ जला करके, अब फिर ये चावल के दाने उस थाली में डालेंगे। और जैसे कि आटे को चालते हैं उस तरह से हिलाते डुलाते हुए और घुमाते हुए उस थाली में इस मंत्र को ग्यारह बार जाप करेंगे। तो आप देखेंगे कि जो भी अगर दोष होता है उनके ऊपर, तो ये चावल के दाने जो है उस थाली में कस करके चिपक जाते हैं। अगर एक दोष होगा तो एक तरह के चावल, या दो दोष हो तो दो, या इतना प्रकार का है तो उस हिसाब से आप अपने मन में रख सकते हैं। एक चावल के दाने चिपके तो ये दोष है, वो दोष है, अपने हिसाब से आप कर सकते हैं। अब दूसरी बात रही, किसी भी घर के पितृ हैं, कितने देवी देवता हैं, इसका भी इससे अनुमान लगाया जा सकता है, इससे पता लगाया जा सकता है। और दूसरा ये कि इन मंत्रों को जो भी मैं पूछा का मंत्र डाल रहा हूँ, इसे किसी शुभ योग में गण मंत्र के साथ, गणगौलन गण चलावन मंत्र के साथ इन मंत्रों को जागृत करें तो विशेष करके ये जल्द ही सिद्ध होते हैं। इस चीज़ का आप हमेशा ख्याल रखें। मैंने अपना, अपने चैनल में गण मंत्र, गणगौलन, गण चलावन दो तीनों मंत्र डाल दिए हैं, जो कि उन मंत्रों के साथ इन सभी मंत्रों को अगर लिया जाए तो ये बहुत जल्द सिद्ध होते हैं। और अगर शुभ योग है तो कम से कम 21 बार भी इसका जाप कर लिए तो वो जागृत हो जाता है। और शब्दों का विशेष ध्यान रखें। तो इस तरह से ये मंत्र कार्य करते हैं। और अगर हवन भी कर ले तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, बेहतर रहेगा। और जिस तरह ये प्रयोग मैं बता रहा हूँ, उसी प्रकार से पूछा लिया जाता है। तो अगला वीडियो में और भी तरह के ऐसे वीडियो मैं डालूँगा, जो कि अलग अलग तरीक़ों से कैसे ग्रामीण क्षेत्रों में लोग पूछा लेते हैं, जो कि इसी विषय पर अधिकतर चर्चा होगी। किस तरह से लोग अनेक अनेक तरह करके किसी का लोटे के द्वारा पूछा लिया जाता है, किसी को पत्थर में बैठा करके पूछा लिया जाता है। कभी किसी के हाथों में एक लोटे को रखकर उसके ऊपर बेंत की लकड़ी डालकर कैसे पूछा लेते हैं लोग। अलग अलग तरह के भांति भांति तरह के विद्याएँ हैं और अलग अलग तरीके के जांच करने के भी तरीके हैं। तो इसी के द्वारा पूछा लिया जाता है। जो भी व्यक्ति अगर पूछा लेने आ रहे हैं, उनको प्रातःकाल ही आना चाहिए, क्योंकि ये बेला बहुत ही अच्छा होता है। और नहा धो करके पूरब दिशा की ओर मुख करके आपको बैठना है। अगरबत्ती लगानी, आसन बिछा करके और सामने थाल को गंगा जल से अच्छे से साफ करके उसके ऊपर अगरबत्ती दिखाते हुए और सभी देवी देवताओं का स्मरण करते हुए इस मंत्र को जाप करना चाहिए। तो ये कार्य जो है और भी जल्द सिद्ध होता है। बहुत से लोगों का मंत्र जो है बोलते हैं कार्य नहीं करता। कार्य इसलिए नहीं करता क्योंकि जिस जगह में वो जाप करते हैं, हो सकता है उस जगह की अशुद्धि हो। ज़्यादा बेहतर रहेगा कि आप इन मंत्रों को मंदिर में या नदी में कमर भर पानी में खड़े होकर जाप करें तो ज़्यादा ही बेहतर रहेगा, क्योंकि हो सकता है कि घर में कुछ ऐसी अशुद्ध चीज़ें हों जिसके चलते सिद्धि होने में भी बहुत दिक्कतें आती है। तो अधिकतर जो परिणाम और फल मिलता है मंदिर में ज़्यादा मिलता है, नहीं तो तुलसी चौरे के पास में अच्छा से लीप पोत करके वहाँ बैठ करके इन सभी मंत्रों की जागृति करें तो ये पूर्ण रूप से जागृत हो जाते हैं और अपना कार्य करते हैं। अगर ग्रहण काल आ गई तो और भी अच्छा है। चंद्र ग्रहण हो या सूर्य ग्रहण हो या कार्तिक की पूर्णिमा हो या दीपावली हो, तो ये मंत्र मैं आप सबों के सामने प्रस्तुति किया हूँ। इसे अच्छी तरह से कंठस्थ कर ले और इसका प्रयोग करें। मंत्र कुछ इस प्रकार है। कांसी की थाली में चावल के दाने, उस पे बैठे बाबा वीर हनुमंता। कोई दोष होवे तो कसकर सटे, कोई दोष नहीं तो छटकर हटे। चले मंत्र आज्ञा श्री राम लक्ष्मण माता सीता जानकी की, सट सट छू। इस तरह यह मंत्र है। आप सभी इसे अच्छे तरह से कंठस्थ कर ले और हवन भी कर ले तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। तो आशा करता हूँ हमारा वीडियो आपको अच्छा लगे। तो जय महाकाल, जय श्री राम, जय महाकाली।